परिचाए चात्रो इन समीकरणों को देखो ये समीकरण किस प्रकार के है सर ये रेखिक समीकरण है बहुत अच्छा और ये समीकरण किस प्रकार के है यह भी एक रेखिक समीकरण है सर तुम सही हो राहुल ये भी रेखिक समीकरण ही है लेकिन इसमें दो चर हैं अताह ये दो चरों वाला रैखिक समीकरण है आज मैं तुम्हें दो चरों वाले रैखिक समीकरण युग्म के बारे में बताऊंगा उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे दो जरों वाले रैकिक समीकरण युग्म को समझना, ग्राफिये विधी का वर्लन करना, रैकिक समीकरणों के युग्म के हलकी बीज गणितिये विधी बताना, प्रतिस्थापन विधी का वर्लन करना, विलोपन विधी का वर्लन करना, वज्र गुणन विधी का वर्लन करना, वे समीकरण जो दो चरों के प्रयोग से लिखे जाते हैं, उन्हें दो चरों का रेखिक समीकरण युग्म कहते हैं. दो चरों एक्स और वाई के रेखिक समीकरण युग्म का समाने रूप निम्न है, ए एक एक्स जमा बी एक वाई जमा सी एक बराबर शुने, ए दो एक्स जमा बी दो वाई जमा सी दो बराबर शुने, जहां ए एक, बी एक, सी एक, ए दो, बी दो, सी दो सभी वास्तविक संख्याय हैं, और ए एक वर्ग जमा बी एक वर्ग शुने के पराबर नहीं है, उधारण चार एक्स घटा, पांच वाई घटा छुने, बराबर शुने, और आठ एक्स जमावाई जमाचार बराबर शुन्ने, एक्स जमावाई बराबर बारह और साथ बराबर वाई. ग्राफ ये विधी एक, एक रैकिक सम्यकरण युग्म जिसका कोई हल नहीं होता, रैकिक सम्यकरणों का असंगत युग्म कहलाता है। तुल्ले रैकिक सम्यकरणों के एक युग्म के आपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं। इसी युग्म को दो चरों के रैकिक सम्यकरणों का आश्रित युग्म कहते हैं। रैकिक सम्यकरणों का आश्रित युग्म सधैफ संगत होता है। दो चरों के रेखिक समीकरण युग्म का आलेएक दो रेखाओं द्वारा निरूपित होता है। यदि रेखाएं एक बिंदू पर प्रतिछेट करती हैं, तो वह बिंदू समीकरण युग्म का अद्वितिय हाल होता है। इस इस्थिती में समीकरण युग्म संगत होते हैं। यदी रेखाएं समपाती हैं तो समीकरणों के आपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं। रेखा का प्रतेक बिंदू एक हल होता है। इस इस्तिती में समीकरण युक्म आश्रित यानी संगत होता है। और सबसे आखरी है कि यदी रेखाएं समानतर हैं तो समिकरणों का कोई हल नहीं होता। इस इस्थिति में समिकरण युक्म असंगत होता है। ग्राफिये विधी भाग दो यदी रेखिक समिकरणों का युग्म A1X जमा B1Y जमा C1 बड़ाबर शूने और A2X जमा B2Y जमा C2 बड़ाबर शूने दिया है तो निम्निलिखित इस्थिति प्रस्तित हो सकती है। एक, A1 बड़े A2 बराबर नहीं है, B1 बड़े B2 के। इस इस्थिति में रेखिक समिकरण युग्म संगत होता है। इस्थिति 2, A1 बड़े A2 बराबर है, B1 बड़े B2 बराबर नहीं है, C1 बड़े C2 के। इस इस्थिति में रेखिक समिकरण युग्म असंगत होता है। इस्थिति 3, A1 बड़े A2 बराबर है, B1 बड़े B2 बराबर है, C1 बड़े C2 के। इस इस्थिति में रेखिक समिकरण युग्म संगत और आश्रित होता है। उधारण इन अनुपातों की तुल्ला करने पर ग्यात कीजे कि यदि रेखाएं एक बिंदू पर प्रतिछेत करने वाले रेखिक समिकरण युग्म को निरूपित करती हैं, तो वे समानतर होंगी या संपाती होंगी। पांच एक्स घटा चार वाई जमा आठ बराबर शूने, साथ एक्स जमा छे वाई घटा नौ बराबर शूने। पहले हम क्यात करेंगे ए एक बटे एदो, बी एक बटे बी दो और सी एक बटे सी दो। फिर उनकी तुल्ला करेंगे। अता हमें निम्न हल प्राब्द होंगे। जैसा कि हम देख सकते हैं कि ए एक बटे एदो बराबन नहीं है, भी एक बटे बी दो के। अता रेखाएं परस पर प्रतिछेत करेंगी। एक रहकिक समिकरण युगम को हल करने की बीज गनितिये विधी। जब रहकिक समिकरणों के हलों का निरूपित करने वाले बिंदूओं के निर्देशांक पूरांक ना हों, तो ग्राफ ये विधी सुविधा जनक नहीं होती। अता हम बीज गनितिये विधी का प्रयोग करते हैं। बीज गणिती विधियां तीन प्रकार की होती हैं। प्रतिस्थापन विधी, विलोपन विधी और वजरुगुणन विधी। प्रतिस्थापन विधी में हम एक समिकरण जिसे आप चिनना चाहें, उसको एक चर जिसे आप चिनना चाहें, उसके लिए हल करके इसका मान दूसरे समिकरण में चैनीत चर के मान के लिए प्रतिस्थापित कर देते हैं। फिर आप पहला समिकरण पुना हल कर लेते हैं। आई आईए एक उधारण हल करें. X जमावाई बराबर 20. X घटावाई बराबर 10. चरण एक. आपके पास दो समीकरण हैं. पहला या दूसरा कोई समीकरण चुन लीजिए और इसे X या Y के लिए हल कीजिए. आईए X घटावाई बराबर 10 चुनें और इसे X के लिए हल करें. दोनों पक्षों में Y चोड़ने पर हमें X बराबर 10 जमावाई प्राप्थ होता है. चरण तो. अब सबसे उपर के समीकरण में X का मान रखें. X जमावाई बराबर 20 का प्रयोग करके X को हटा दीजिए. और 10 जमावाई लिखें. हमें 10 जमावाई बराबर 20 प्राप्थ होगा. दोनों पक्षों में से 10 खटाने पर हमें 2Y बराबर 10 प्राप्थ होगा. अब दोनों पक्षों को 2 से विभाजित करने पर हमें Y बराबर 5 प्राप्थ होगा. अब हमारे पास Y का मान है. अब हम इस मान को किसी भी समिकरण में रखकर X का मान ग्याद कर सकते हैं X जमा Y बराबर 20 में Y का मान प्रतिस्थाफित करने पर हमें X जमा 5 बराबर 20 प्राप्त होगा दोनों पक्षों से 5 खटाने पर हमें X बराबर 15 प्राप्त होगा समीकरण युग्म का हल X बराबर 15 और Y बराबर 5 होगा वस्तता 15 जमा 5 बराबर 20 और 15 घटा 5 बराबर 10 प्राप्त होगा विलोपन विथी प्रतिस्थापन विथी से आप परीचित हैं दूसरी विथी को विलोपन विथी या योग या वैपकलन विथी कहते हैं समीकरणों को हल करने की इस विधी में एक चरको योग या व्यवकलन द्वारा समीकरण से विलोपित किया जाता है जब आप दो समीकरणों का योग करते हैं तो आप मुलता उनके सभी भागों का योग करते हैं मान लीजिए कि आपके पास समीकरण है 4X जमा 5Y बराबर 14 घटा 4X घटा 3Y बराबर घटा 10 दोनों के योग से हमें 2Y बराबर 4 पराप्त होता है जैसा कि आप देख सकते हैं 4X और घटा 4X परस पर समाप्त हो गए इसलिए X जड विलोपित हो गया जिसके परिडाम सो रूप समीकरण में केवल एक जड यानि Y शेश रह गया और अब समीकरण को हल किया जा सकता है हल करने पर हमें Y परापर 2 पराप्त होता है अब आपके पास Y का एक मान है अतहाँ आपको X के लिए एक मान गयात करना है इसके लिए किसी भी मूल समीकरण में Y का मान प्रतिस्थापित कर दीजिए और X गयात कर लीजिए इस समीकरण में Y का मान दो प्रतिस्थापित करने पर हमें X का मान एक प्राप्थ होगा इन दोनों समीकरणों के लिए आपका हल एक और दो है मान लीजिए कि दो समीकरण इस प्रकार है दो चरों X और Y के रहकिक समीकरण युग्म है जहां A1 बटे A2 परापर नहीं है B1 बटे B2 के यानि A1, B2 घटा A2, B1 बरापर नहीं है शुने के तो इस समीकरण युग्म का एक अज़ुतिय हल होता है जो निम्न प्रकार है वज्र गुणन का उधारण वज्र गुणन विधी से हल युग्म प्राप्त कीजिए X जमावाई बरापर 6 X घटा Y बरापर घटा 2 हल दिये गए समीकरण है X जमावाई बरापर 6 इस से प्राप्त होता है X जमावाई घटा 6 बरापर 0 और दूसरा है X घटा Y बरापर घटा 2 इस से प्राप्त होता है X घटा Y जमावाई बरापर 0 हम देख सकते हैं A1 बरापर 1 B1 बरापर 1 C1 बरापर घटा 6 A2 बरापर 1 B2 बरापर घटा 1 C2 बरापर 2 है हल X और Y दिये गए है X बरापर B1 C2 घटा B2 C1 बटे A1 B2 घटा A2 B1 आता हल करने पर हमें X बरापर 2 प्राप्त होगा Y बरापर C1 A2 घटा C2 A1 बटे A1 B2 घटा A2 B1 हल करने पर हमें Y बरापर 4 प्राप्त होगा अता हल 2 और 4 है दो चरों के रहकिक समिकरणों के युक्म में बदले जा सकने वाले समिकरण ऐसे कई समिकरण हैं जो रहकिक नहीं होते लेकिन जिन हैं मामूली प्रतिस्थापन से दो चरों के रहकिक समिकरण के युक्म में बदला जा सकता है आईए निम्लिलिखित उधारण हल करें हल मान लें A बरापर 1 बटे X और B बरापर 1 बटे Y तब A बटे 2 जमा B बटे 3 बरापर 2 या 3A जमा 2B बरापर 12 होगा इसे समिकरण 3 से चिन्हित करें और A बटे 3 जमा B बटे 2 बरापर 13 बटे 6 या 2A जमा 3B बरापर 13 होगा इसे समिकरण 4 से चिन्हित कीजे इन समिकरण को हल करने के पश्चात हमें A बरापर 2 और B बरापर 3 प्राप्थ होगा चुकि A बरापर 1 बटे X है इसलिए X बरापर 1 बटे 2 होगा और B बरापर 1 बटे Y है तो Y बरापर 1 बटे 3 होगा यह दिये गए समिकरणों के हल हैं क्या आप चानते हैं किसी समिकरण का कोई बिंदू उसके आलेक पर इस्थित होता है यदि उसके निर्देशांग समिकरण को संतुष्ट करते हैं रहकिक समिकरण का आलेक एक गैर उर्द्वा धर रेखा होती है जिसका स्लोप M और Y बी को प्रतिछे दित करता है साराश आईए हमने जो कुसी का है उसे संग्षेप में दोहराएं दो जरों में दो रहकिक समिकरण एक रहकिक समिकरण का युग्म कहलाता है एक रहकिक समिकरण युग्म का सबसे व्यापक रूप इस प्रकार है जहां A1, A2, B1, B2, C1, C2 ऐसी वास्तविक संख्याएं हैं कि A1 वर्ग जमा B1 वर्ग शूने के पराबन नहीं है A2 वर्ग जमा B2 वर्ग शूने के पराबन नहीं है एक रहकिक समिकरन युग्म को ग्राफिय रूप में निरूपित किया जा सकता है और हल ग्राफिय विधी द्वारा तथा बीज गनितिय विधी द्वारा दोनों प्रकार से किया जा सकता है ग्राफ ये विधी, दो चरों में एक रहकिक समीकरण युग्म का ग्राफ दो रेखाएं निरुपित करता है यदि रेखाएं एक बिंदू पर प्रतिछेत करती हैं, तो वह बिंदू दोनों समीकरणों का अधुतिय हल होता है इस इस्थिति में समी करन युक्म संगत होता है यदि रेखाएं संपाती हैं तो उनके आपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं रेखा परिस्थित प्रतेक बिंदू हल होता है इस इस्थिति में समी करन युक्म आश्रित यानी संगत होता है यदि रेखाएं समानतर हैं, तो समीकरण युग्म का कोई हल नहीं होता है इस स्थिती में समीकरण युग्म असंगत होता है बीज गणितिये विधी हमने एक रैखिक समीकरण युग्म के हल को ग्यात करने के लिए निम्न विधियों की चर्चा की है प्रतिस्थापन विधी, विलोपन विधी और वज्रगुणन विधी यदि दिये काई रैखिक समिकरण A1X जमा B1Y जमा C1 बराबरशुन है और A2X जमा B2Y जमा C2 बराबरशुन है ये एक रैखिक समिकरण युग्म को प्रतशित करते हैं तो निमने स्थितियां उत्पन हो सकती है